IPL 2022 के पहले प्लेऑफ मुकाबले में Gujarat Titans की टीम Kolkata के ईडन गार्डन्स में शाम साढ़े सात बजे Rajasthan Royals के साथ सीजन के पहले क्वालिफायर मुकाबले में भिड़ेगी। दोनों ही टीमें इस सीजन में अब तक बेहतरीन प्रदर्शन कर चुकी हैं। चौदह मुकाबलों में दस जीत हासिल करने वाली Gujarat Titans की टीम पॉइंट्स टेबल में टॉप पर है। वहीं दूसरी तरफ राजस्थान की टीम चौदह मुकाबलों में नौ जीत के साथ दूसरे नंबर पर है। आइए आपको अपने इस वीडियो में बताते हैं कि किन 11 खिलाड़ियों को चुनकर आप भी एक मजबूत ड्रीम इलेवन चुन सकते हैं। साथ ही किसे चुनना है कप्तान और किसे बनाना है टीम का उप कप्तान, सभी सवालों के जवाब जानिए इस वीडियो में। सबसे पहले बात करते हैं विकेट कीपर की। विकेट कीपर के रूप में जॉस बटलर, रिद्धिमान साहा और संजू सैमसन को चुनना फायदेमंद हो सकता है। तीनों ही खिलाड़ियों ने इस टूर्नामेंट में अब तक बेहतरीन प्रदर्शन किया है। इस सीजन बटलर के नाम सबसे ज्यादा रन दर्ज हैं। वहीं सैमसन के बल्ले से भले ही कोई बड़ी पारी नहीं आई हो, लेकिन उन्होंने भी कई तेज तर्रार पारियां खेली हैं। वहीं रिद्धिमान साहा को जब जब मौका मिला है, उन्होंने भी बल्ले से दमखम दिखाया है। अब बात करते हैं बल्लेबाजों की। डेविड मिलर, शुभमन गिल, यशस्वी जायसवाल, ये तीनों ही बल्लेबाज अब तक के टूर्नामेंट में गजब की फॉर्म में दिखाई दिए हैं। इनको ही अपनी ड्रीम इलेवन टीम में रखकर आप भी अपनी टीम को बेहद मजबूत बना सकते हैं। अब बारी आती है ऑलराउंडर्स की, तो इसमें गुजरात के कप्तान हार्दिक पंड्या और राजस्थान के आर अश्विन को चुनना सही होगा। एक ओर जहां पंड्या बैट और गेंद से अंक दिलाएंगे, वहीं साथ ही अपनी फील्डिंग से भी पंड्या ने दमदार प्रदर्शन किया है। रविचंद्रन अश्विन ने भी इस सीजन गेंद और बल्ले के साथ मैच जिताया है। ऐसे में अश्विन को टीम में रखना आपको ज्यादा अंक दिला सकता है। अब बात करते हैं गेंदबाजों की, तो गुजरात के राशिद खान और यश दयाल के साथ यजुवेंद्र चहल को अपनी टीम में रखना आपको फायदा दिला सकता है। अब आपको बता देते हैं कि इन 11 खिलाड़ियों को कप्तान और उप कप्तान चुनने के लिए कौन सा खिलाड़ी सबसे बेहतर है। मौजूदा फॉर्म को देखते हुए आर अश्विन को कप्तान बनाना और जोस बटलर को उप कप्तान बनाना सही रहेगा। दोनों ही खिलाड़ी इस सीजन मैदान में अब तक गजब की फॉर्म दिखा चुके हैं। आपको अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। साथ ही कमेंट बॉक्स में हमें फीडबैक जरूर दीजिए।